नेचर लवर्स, आज हम आपको एक ऐसे पौधे की जानकारी दे रहे हैं जो आपको जंगलों में बहुतायत से मिल जाता है, जहां पर अनयूज्ड ग्राउंड होती है या जो मकान बन जाते हैं और बहुत पुराने हो जाते हैं, लोग बाग उनका ध्यान नहीं रखते हैं। ऐसी जगह पर ये पौधा होता है, ये जड़ी बूटी होती है, जिसके बारे में आज आपको हम जानकारी दे रहे हैं। इसको आप काढ़ा बना करके भी यूज कर सकते हैं और इसकी जड़ का पाउडर बना करके भी यूज कर सकते हैं और इसको जलाकर इसकी राख का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके common name prickly shrub, porcupine flower, Vajradanti, काला बासा, कुरंटक, कटसरैया, वज्रदंती, पीला बासा, पिया बासा आदि नामों से इसे जाना जाता है और बहुत ही प्रचलित पौधा है ये, बहुत कम लोगों को मिलता भी है। इसका botanical name Barleria prionitis, family Acanthaceae है। तो बहुत कम लोगों को यह मिलता है, लेकिन अगर आप जंगल में इधर उधर देखेंगे तो उस जगह देखेंगे जहाँ पर लोग बाग जाते नहीं हैं और आवारा जंगल पड़ा होता है, वहाँ पर यह बहुत आयत से होता है। इसके पार्ट जो यूज किए जाते हों, leaf, stem, bark and flowers, इन सब को यूज किया जाता है। इसकी कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो ख़राब जाती हो, सारी चीज़ें इसकी, सारे पार्ट इसके, सारे भाग इसके प्रयोग किए जाते हैं। इसको प्रयोग करने से आपको बहुत लाभ होता है। ये ट्यूबरकुलोसिस, टीबी वगैरह को भी दूर करता है। Usage used in toothache, whooping cough, catarrhal affection, glandular swellings, inflammation, urinary infection, jaundice, fever, gastrointestinal disorders, diuretic and tonic आदि में इसे प्रयोग किया जाता है। टॉनिक के रूप में भी इसे प्रयोग किया जाता है। अगर शरीर कमज़ोर है तो इसकी जड़ के पाउडर को बनाकर, जड़ सुखाकर उसको पीसकर उसका पाउडर बना करके आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, तो उससे शरीर में ताकत भी आती है। और इसकी पत्तियों को उबाल करके उसका काढ़ा बना करके, स्टेम और पत्तियां, तना और पत्तियां दोनों को उबाल करके उसका काढ़ा बना करके अगर आप कुल्ला करेंगे तो उससे आपके हिलते हुए दांत वो मजबूत हो जाएंगे और मसूड़ों से जो खून बह रहा है और मसूड़े दुखते हैं वो ठीक हो जाएंगे और वो दांतों को अच्छी तरह जकड़ लेंगे ताकि दांत बहुत ही मजबूत हो जाते हैं। इसके पत्तों में पाचन गुण मौजूद होते हैं। ये कब्ज, बार बार डकार आना, पेट में दर्द आदि को बहुत अच्छी तरह से ठीक कर देता है। इसके पत्तों को मसलने पर राई जैसी तीव्र गंध आती है। इसकी पत्तियों में हाइड्रोक्सी फ्लेविन होता है, जिससे पत्तियों को चबाने से आप टेंशन फ्री हो जाते हैं। जो टेंशन आपको होती है वो ख़त्म हो जाती है, तनाव ख़त्म हो जाता है।
पत्ते चबाने से दांत का दर्द दूर हो जाता है और दांत मजबूत होते हैं और उसका मसूड़ों का दर्द भी ख़त्म हो जाता है। इसके पत्ते का रस शहद के साथ लेने से सूखी खांसी ठीक हो जाती है। बच्चों को हो, बड़ों को हो, बूढ़े को हो, किसी को भी हो, तो इसके रस को, जो पत्ती का रस है उसे शहद के साथ लेंगे तो खांसी ख़त्म हो जाती है। बारिश या ठंड में जो पैर फटने लग जाते हैं लोग बागों के, इसकी पत्तियों को कूट करके उसकी लुगदी सी बना करके अगर लगाएंगे तो वो पैर का फटना बंद हो जाता है। इसके पत्तों का रस और स्टेम का रस दोनों को काढ़ा बना करके पिएंगे तो गुर्दे में जो पथरी होती है वो भी टूट कर कमज़ोर होकर के मूत्र के रास्ते बाहर आ जाती है। इसे लोग बाग घरों में भी ग्रो करते हैं। इसे ग्रो करने के लिए रेनी सीजन में इसके बीज बो देंगे मिट्टी में तो वो अपने आप ही उगाते हैं और इसे कभी पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये हमेशा रहता है, इसकी जड़ हमेशा रहती है, उसका पाउडर बना के प्रयोग कर सकते हैं। तो thank you for watching complete video and if you like it please don't forget to subscribe my channel for more such videos. Thank you.